साउत की अभी नेत्री प्रिया प्रिकार्श वारियर को कौन नहीं जानता उनकी वो आख मारना उस वक्त में ऐसा शोशल मीडिया पर फैला था कि जो भी प्रिया को नहीं जानता होगा वो भी उन्हें जाने लग गया था प्रिया ने अपनी उन अदाओं से सबको अपना दिवाना बनाया था अब हाल ही में प्रिया की एक नई फिल्म करने की बात सामने आई है जिसके चलती हूँ एक बार फिल्स सुर्ख्यों में आ गई है दरसल बॉलिवूद डेब्यू फिल्म श्री देवी बंगलो नाम की फिल प्रिकाश और उसका टीजर भी रिलीज हो चुका है लेकिन यह फिल्म खत्रे में पड़ गई है जी हाँ अब यह फिल्म का टीजर सामने आया है तब से ही यह विवादों में घिर गई हैं काफी समय पहले ही श्री देवी के पती बोनी कपूर इस फिल्म के निर्माताओं को लीगल नोटिस भेज चुके हैं जिने वह सभी कई बार नजर अंदाज भी कर चुके हैं हाला कि आपको बता दें कि अब बोनी कपूर ने फिल्म के नाम पर कड़ी आपत्य जताते हुए मेकर्स को लीगल नोटिस भेजने का फिर से मन बना लिया है ताकि वह फिल्म के आइटल नेम ही श्रीदेवी रखा हुआ है यानि उस फिल्म का नाम श्रीदेवी बंगलो है जिसके चलते वोनी कपूर को यह बात बिल्कुल भी रास नहीं आए जिसके चलते उन्होंने उन्हें लीगल नोटिस भेजा हाला कि इसके लाव आपको बता दें कि आखिर खबर लाइफ में श्रीदेवी की खत्म होने की बात सामने आई थी इस नोटिस पर डिर्ण प्रशांत मामली ने कहा था कि हमने बोनी कपूर से लीगल नोटिस मिला है और हम इसका सामना करेंगे मेरी फिल्म एक सस्पेंस थ्रीलर है मैंने बोनी को बताया कि श्रेदीवी एक कॉमन नेम है ये कहीं भी इस्तमाल हो सकता है मेरी फिल्म में लीड किरदार भी एक बिनेतरी ही निभा रही है इसको लेकर लेकिन उसके बाद भी बोनी ने उन्हें एक और नोटिस भेजने की मन बिलकुल बना लिया है सूत्र के नुसार ये भी बताया जा रहा है कि बोनी कपूर इस फिल्म से जुड़े सभी इंसानों से नराज भी दिखाई दे रहे हैं अब ये तो वक्त बताएगा कि फिल्म बनती है या बोनी कपूर नोटिस के दौरान इस फिल्म का टाइटल चें कि मुआ कि मुआ ये इंस फिल्म आ दे पाइव देसे हैं इस फिल्म से आराज़े समय कि इसे जिए क्या आराज़े से लग्त अदा बना आराज़े कि अवे सकता है कि मुआरा ज़ोईजा।